श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि आज है 26 मई यानी कि ज्येष्ठ रविवार का बहुत ही विशेष दिन। ये रविवार विशेष इसलिए है क्योंकि इस दिन पड़ रही है चतुर्थी तिथि, जो कि इस दिन को बहुत खास और बहुत ज़्यादा विशेष बनाती है, ठीक है ना। कुछ भी नहीं करना, अगर आपको अपनी फैमिली में बहुत सारी खुशियाँ चाहिए, आप ये चाहते हो कि जो साल 2024 में जितने भी दिन बचे हैं ना वो हमारा परिवार बहुत अच्छे से जिए, तो आज रात में एक चौथ दीपक चुपचाप आप सभी को अपने घर पर जलाना है, जिससे आपकी फैमिली हमेशा खुश रहे, उन्हें कभी भी किसी के सामने हाथ वगैरह फैलाने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है ना। वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि चीज़ें आपको आसानी से समझ में आ पाए, ठीक है ना। जो सबसे पहले उपाय की हम लोग बात करने वाले हैं वो होगा पैसों को लेकर कि अगर आपके घर में धन संपदा की कमी है, माँ लक्ष्मी का वास घर में नहीं है, बहुत दिक्कत में हो, तो इस उपाय को करेंगे, ठीक है ना। उसके लिए क्या करना है, आपके घर में या फिर आपके घर के आसपास में जो भी महादेव का शिवलिंग हो वहां पे आपको जाना होगा आज शाम को, ठीक है ना। क्या करना है, वहां पर पहुंच करके महादेव के शिवलिंग के पास में या फिर महादेव के मंदिर के पूरे प्रांगण में जहां पे भी आपको जगह मिल जाए वहां पे जाके खड़े होना, ठीक है ना। अपने घर से एक दिया लेके जाना, चाहे तो आटे का हो या फिर आप चाहे तो मिट्टी का दिया हो। उस दीपक को पूरे प्रांगण में, महादेव के शिवलिंग के पूरे प्रांगण में या फिर शिवलिंग के पास में आपको रखना है और आपको घी का दिया जलाना है। कौन सा दीपक जलाओगे? घी का दिया, आपको लंबी बत्ती का। लेकिन लंबी बत्ती का जब दिया जलाएंगे तो यहां पे हमें एक देवता का नाम लेना है, वो है कुबेर देवता। जैसे ही मैंने बोला कुबेर और लंबी बत्ती, आप कहोगे भैया आपने वीडियो में बताया था कि देवताओं के लिए हमेशा गोल बत्ती का दिया लगता है, तो कुबेर भी तो देवता हैं। देखो कुछ ऐसे देवता हैं जो कि हमें लगाना होगा लंबी बत्ती का, जैसे हमारे कुल देवता, कुबेर देवता, इन सभी के लिए क्या करना है, लंबी बत्ती का दिया आपको लगाना है, क्योंकि हमें अपने घर में बढ़ोतरी चाहिए पैसों में, तो बढ़ोतरी के लिए हमेशा लंबी बत्ती का दिया। इतना काम हो गया। जब कुबेर देवता के नाम से आपने शाम के टाइम पे प्रदोष काल में दीपक लगा दिया, अपने साथ आप थोड़ा सा लेके गए होते क्या, काला तिल, बहुत ज़्यादा मत लेना, थोड़ा सा एक चुटकी काला तिल लेके जाएंगे और इसी जलते हुए दीपक में तुम रुका जी के नाम से अगर आपने डाल दिया, जीवन में कभी आपके घर में धन को लेके कोई कमी नहीं हो सकती, हमेशा माँ लक्ष्मी का वास आपके घर में बना हुआ होगा। आप कहोगे भैया ये जो दीपक हमने यहाँ पे जलाया है, प्रज्वलित किया है, क्या इसे उठा के हम फिर से वापस लाएंगे? तो इसका जवाब है नहीं। आपको उस दीपक को जिस जगह पे जलाया है उस जगह से उठा करके किसी अच्छे जगह पे, किसी का पैर ना पड़े, किसी का पैर ना लगे, ठीक है ना, ऐसे जगह पे संभाल करके आप रख करके उसके बाद आप अपने घर पे आएंगे। यकीन मानिए आपके घर में कभी धन संपदा को लेके कोई कमी हो ही नहीं सकती, हमेशा माँ लक्ष्मी का वास घर में आपके बना रहेगा, ठीक है ना। समझ रहे मेरी बात को? तो पहले उपाय की तो बात हो गई है, आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। और ये दूसरा उपाय आपको चावल के साथ करना है और इस उपाय के जो बेनिफिट होंगे वो है इच्छा पूर्ति। बहुत परेशान हो गए हो ना, तो अब इस बड़े रविवार जो कि ज्येष्ठ महीने का रविवार है उस दिन इस उपाय को जरूर करेंगे, ठीक है ना। पहले समझेंगे कि हमें कौन कौन सी चीज़ों को लेना है। सिर्फ एक चीज़ को लेना है और वो है चावल का दाना, और वो भी दो चावल के दाने, इससे ज़्यादा मत लेना, सिर्फ दो चावल के दाने लो।
साथ ही साथ आपको लेना होगा पीला चंदन। ज़रूरी नहीं जो स्क्रीन पे आपको पीला चंदन दिख रहा है वही पीला चंदन आप लो, आपको जो भी पीला चंदन घर में आपके अवेलेबल हो मिल जाए आसानी से। पीला चंदन लेंगे, उसका एक बहुत ही गाढ़ा सा, बहुत ही टाइट सा पेस्ट बनाना, ठीक है ना। साथ ही साथ एक बेलपत्र ले लेंगे क्योंकि बेलपत्र महादेव को बहुत प्रिय है। अब यहीं पे सारी चीज़ें हैं, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनेंगे। देखो, आपको पता है बेलपत्र में तीन पत्तियां होती हैं, जो सबसे बड़ी वाली पत्ती होती है ना, आपको क्या करना है, जो मैंने आपको पीला चंदन दिखाया, आपको पीले चंदन को एक गोली, बड़ी सी एक टिक्की इस फॉर्म में अच्छी सी गाढ़ी सी थोड़ा ज़्यादा मात्रा में लगा देंगे, ठीक है ना। ज़्यादा मात्रा में लगाने के बाद में मैंने आप सभी को दो चावल के दाने दिखाए, उन दोनों चावल के दानों को इसी पीले चंदन के ऊपर आप जब चिपकाओगे तो बेलपत्र आपका कुछ इस तरीके से नजर आएगा, आएगा कि नहीं आएगा। तो उसके बाद में फिर आप इस बेलपत्र को उठाएंगे, इसे लेके आपको एक तांबे के लोटे में, एक मिनट एक मिनट कलर चेंज कर लूँ, आपको तांबे के लोटे में जल भरना होगा और लेके पहुंच जाएंगे कहाँ पे, महादेव के शिवलिंग के पास में। फेस रखेंगे उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन। तरीका समझिएगा, पहले जल चढ़ाएंगे या पहले बेलपत्र समझेंगे। सबसे पहला काम करेंगे, वहां पर पहुंचते ही आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए एक लोटा शुद्ध जल तांबे के लोटे से आपको समर्पित करना। जल को समर्पित करने के बाद में जो मैंने आपको एक बेलपत्र दिखाई जिसमें आपने पीले चंदन के ऊपर दो चावल के दाने चिपकाए, उसे कुंदकेश्वर महादेव के नाम से अपने ही घर के महादेव के शिवलिंग के ऊपर, कहीं बाहर मत जाना, किसी भी मंदिर में जाने की जरूरत नहीं है, अपने ही घर पे मंदिर में करते हो तब तो सबसे अच्छी बात होगी, बट अगर किसी कारण से मंदिर नहीं जा सकते हो तो अपने घर पे भी कर सकते हो। शाम के टाइम पे प्रदोष काल में अपनी मनोकामना कहते हुए कुंदकेश्वर महादेव के नाम से अगर उस बेलपत्र को चिपका दिया आपने ना इस चतुर्थी तिथि पे, जीवन की जो भी आपकी इच्छाएं होंगी वो सारी महादेव पूरी जरूर कर देंगे। इससे स्पेशल, इससे आसान सा उपाय इच्छा पूर्ति का नहीं मिलेगा, तो करिएगा जरूर, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम सभी लोगों ने बात कर ली है अपने दो उपाय की। आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की, जो कि बहुत स्पेशल है, बहुत प्यारा है। क्यों प्यारा है? क्योंकि यह उपाय होगा नज़र को ख़त्म करने के लिए। आप ये चाहते हो ना कि जिस इंसान ने आपके घर के ऊपर नज़र लगाया, यह नज़र पलट करके उसी के इंसान के ऊपर फिर से चला जाए, तो इस उपाय को करके देखिएगा, ठीक है ना। जैसे ऐसा कोई नहीं कि टोटका टाइप का है, नहीं, ये टोटका टाइप का नहीं है, लेकिन हाँ ये ऐसा उपाय है कि आप अपने घर से जो नज़र, टोने, टोटके लोग कर देते हैं, आपको पता भी नहीं चलता, वो आपके घर से खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। लेकिन कैसे करना है वो मैं आपको तब बताऊंगा जब आप करोगे वीडियो को लाइक। मेरे जितने भाई बहन आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, है ना। देखो भाई, समझते हैं इस उपाय को। यहाँ पे आप सभी को समी का पत्ता दिख रहा होगा, तो आपको लेना होगा एक समी का पत्ता, इससे ज़्यादा मत लेना, सिर्फ एक समी का पत्ता लेंगे, साथ ही साथ एक चावल का दाना, एक समी का पत्ता और एक चावल का दाना लेकर के जितने भी रूम्स हों आपके घर में, दो हों, चार हों, दस हों, बीस हों, पचास हों, सभी कमरों में लेकर के उस एक चावल के दाने को और एक समी के पत्ते को अच्छे तरीके से हर एक कमरे में गोल गोल जा करके आप घूम लेने। सिर्फ वॉशरूम में मत जाना, बाकी जितने भी रूम्स हों सभी कमरों में चले जाएंगे। जाने के बाद में आपको क्या करना है, जो आपके घर का मेन गेट हो, अभी इस उपाय को मैंने परसों बताया था लेकिन लोगों ने गलतियां कर दी, समझो पहले। आपको क्या करना है, जो आपके घर का मेन गेट हो, जब आप अपने घर के अंदर घुसते हैं तो घुसते टाइम आपको गेट के बाहर थोड़ी बहुत मिट्टी नजर आएगी। अरे आएगी कि नहीं आएगी, देखो जैसे यहाँ पे देखो मिट्टी है कि नहीं है। आपको इसी मिट्टी को हल्का सा खोदना है और माता अशोक सुंदरी के नाम से, किसके नाम से, माता अशोक सुंदरी के नाम से उस एक समी के पत्ते को, एक चावल के दाने को अपने घर के मेन गेट के बाहर गड्ढे में दबा देना और आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं। कुछ लोगों ने गलतियां क्या की, उन्होंने माता अशोक सुंदरी के नाम से एक समी के पत्ते को, एक चावल के दाने को दबाया तो उसके बाद उन्होंने जल चढ़ा दिया। ऐसी गलती नहीं करनी है, आपको जल वगैरह समर्पित नहीं करना है, सिर्फ दबा करके और फिर अपने घर के अंदर चले जाएंगे, ठीक है ना। आप उसे दबा रहने दें, बाद में आप लौट करके आते हैं, उसके ऊपर आप कार चढ़ा दो, पैर रख दे रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, उससे हमें मतलब नहीं है। हमारा ये काम हो गया जिससे हम अपने घर की जो नज़र होती है उसे हमने उतार दिया और फिर कभी आपके घर में नज़र नहीं लग सकती, ठीक है ना। करके देखिएगा। तो तीन उपाय की बात कर ली है, एक आखिरी उपाय की बात करते हैं जिससे आप अपने घर के किसी भी सदस्य की कोई भी मनोकामना पूर्ति के लिए इस उपाय को कर सकते हैं, जो कि आपको करना होगा सिर्फ और सिर्फ कनेर के फूल से। अगर कनेर का फूल नहीं मिलता है आपको तो आपके घर के आसपास में कोई सा भी सफेद पुष्प हो तो उससे भी आप उपाय को कर सकते हैं आसानी से, ठीक है ना। देखो सबसे पहले आपको लेना होगा मात्र एक फूल। अब अगर कनेर का फूल मिल जाता है तब तो बहुत अच्छी बात है, कनेर का फूल लेंगे। उसके बाद में एक तांबे का लोटा लेंगे और उसमें जल भरेंगे, ठीक है ना। जल को भर करके कनेर के फूल को लेके महादेव के शिवलिंग के पास जाएंगे। मैंने आपको कई बार बता रखा है महादेव का पूरा का पूरा परिवार शिवलिंग के ऊपर ही विराजमान है। अरे बताया है कि नहीं बताया? आपके पास में एक कनेर का फूल है और एक लोटा जल है, ठीक है ना। आपको क्या करना है, सबसे पहला काम करना है, जो जल आपके पास में है थोड़ा सा जल आपको समर्पित करना है भगवान गणेश के स्थान पे, थोड़ा सा जल भगवान कार्तिक के स्थान पे, थोड़ा सा जल माता अशोक सुंदरी पे, थोड़ा सा जल आपको कटी भाग पे और बाकी का बचा हुआ जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर। अब सेम काम आपको करना है कनेर के फूल के साथ में। जिस जिस जगह पे आपने जल समर्पित किया है अपनी मनोकामना कहते हुए उस उस स्थान पर उस एक कनेर के फूल को या सफेद फूल को टच कराएंगे। जैसे पहले भगवान गणेश के स्थान पे, फिर भगवान कार्तिक के स्थान पे, फिर माता अशोक सुंदरी पे, फिर आपको माता के हस्तकमल कटी भाग पे और फिर लास्ट में महादेव के शिवलिंग के ऊपर उस कनेर के फूल को समर्पित कर देना।
अपने जीवन के कष्ट को कह के, मनोकामना को कह के, यकीन मानिए जिस कामना से आप इस उपाय को करोगे वो विशेष आपकी बहुत ज़्यादा जल्दी पूरी हो जाएंगी, ठीक है ना। करके देखिएगा। तो मैंने कोशिश की आप सभी को अच्छे से समझाने की। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछें, और अगर आपको मुझसे फ़ोन पे बातें करनी है या मैसेज पे बातें करनी है तो आप हमें इंस्टाग्राम या फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। उसके लिए आपको सर्च करना होगा the natural planet 108, वहाँ पे हम लोग बहुत सारी बातें करेंगे। बाकी मेरे जितने भाई बहन आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।